नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे कि Scale Reliability के चेक किया जाता है Spaces में कबस पहले हम जाएंगे Analyze Scale then Reliability Analysis क्लिक करेंगे यहां पहले सी कुछ items select किया है जिस scale का हम Reliability चेक करनी है उसके सारे items हम select करके यहां ले जाएंगे और यह perceived feasibility के items है तीन items को measure किया गया था Statistics जाएंगे जो भी हमें चेक करना है इसके बाद हम Alpha यहां Alpha पर क्लिक करेंगे और यहां Labeling कर देंगे Perceived feasibility then we click OK सबसे ज़रूरी जो चीज है वह हमें यह देखनी है कि यहां Cronebacks Alpha की value क्या है और यह हमें report करने है 0.733 इन तीन items के लिए और भी कुछ चीज हमने correlate करने है For example Inter-Item Correlation Matrix के इन items का आपस में क्या correlation था तो जाएतर correlation 0.4 से उपर है 0.533, 0.4, 0.476 Mean है इन सारी items का 3.15, 3.19 Then Summy of Item Statistics, सारी items का Mean है 3.13 Minimum Maximum दे रखा है इसमें और Item to Total Correlation यहां पर दे रखा है For example PF1 So Corrected Item to Total Correlation, PF1 का Total से correlation है 0.5 So सबका Item to Total Correlation 0.5 यह से अबव है यहां CRONBAX L5 Item Deleted अगर हम PF1 को Relate करेंगे तो CRONBAX L5 की Value पर क्या असर पड़ेगा 0.644 हो जाएगी जोकि 0.733 थी यानि कि एक भी item कम होने पर CRONBAX L5 की Value बहुत साथा कम हो जाएगी तो गाईज इस वीडियो में इतना ही Next वीडियो में जाए जाएएवी जाए़ क्या